परमात्मा से मिलन कैसे हो? योग के द्वारा मनुष्य ग्रंथियों तथा उपग्रंथियों का नियंत्रण कर लेंगे और आखिर तक पिट्यूटरी ग्लैंड्स का नियंत्रण करने के बाद अद्भुत मानसिक शक्ति भी आ जाएगी। ग्रंथि के उचित नियंत्रण के बाद मनुष्य और भी बहुत कुछ कर सकता है। मनुष्य आसानी से सर्वज्ञ तक बन सकता है। मनुष्य जन्म जन्मांतर का ज्ञान, भविष्य का ज्ञान पा सकता है, अर्थात उसे पूर्व जन्म का ज्ञान भी हो सकता है, मगर मनुष्य परमात्मा को पा नहीं सकता। इसीलिए परमात्मा यदि पूछे, क्या तुम सर्वज्ञता चाहते हो तो क्या कहोगे? परमात्मा, तुम मुझे सर्वज्ञता देने में सक्षम हो, अर्थात सर्वज्ञता तुम्हारे हाथ में है, तो मैं तुमसे सर्वज्ञता लेकर क्या करूँगा? सर्वज्ञता देने की शक्ति जिनमें है, मैं उन्हीं को चाहता हूँ। यह हुई बुद्धिमानी की बात। अनन्य ममता विष्णोर ममता प्रेम संगता। ममता माने अपनापन, अपना समझना। साधक क्या कहेंगे कि मैं तुम्ही को अपना मानता हूँ और किसी को नहीं, सब तो तुम्हारा है, तुमको पा गया तो सबको पा गया। सुभाषित संग्रह बारह। आप सबको अच्छा लगा है तो ज़रूर कमेंट करें, शेयर कीजिए अपने परिजनों को, दोस्तों को, और लाइक कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचा सके।